जीनत अमान हिंदी सिनिमा की सुन्दर प्रतिवाशाली अभिनेत्रियों में से एक है जीनत ने अपनी दमदार अदायगी और रुमानी अदाओं से सत्तर से असी के दशक में दशकों के दिल में राज किया एक नजर डाले बॉलिवुट की इस दिलकश अदाकारा के अब तक के सफर नामे पर जीनत अमान का जन 19 नवेंबर 1951 को मुंबई में हुआ था उनके पिता अमन उला खान हिंदी सिनिमा के मशूर स्क्रिप्ट राइटर थे जिनोंने मुगले आजम पाकिजा जैसी फिल्मों की स्क्रिप्ट लिखी मा बरदीनी थी महज 13 साल की उम्र में जीनत ने अपने पिता को खो दिया उनके जाने के बाद जीनत ने अपने पिता का नाम अमान को अपना सरनेम बना लिया जीनत ने कॉलेज की पढ़ाई मुंबई के सेंट जेवियस कॉलेज से ग्रेजुएशन की है साल 1970 में जीनत मिस इंडिया ब्यूटी पेजेंट कॉन्टेस्ट की सेकंड रनर अप हुई थी जीनत पहली ऐसी महिला थी जिनोंने साल 1970 में मिस पैसिफिक एशिया का खिताब जीता था साल 1971 में जीनत ने हल चल और हंगामा जैसी फिल्मों से अपने सिने सफर की शुरुआत की जो बॉक्स ओफिस पर ओंधे मुगिरी इसके बाद उन्हें हरे रामा हरे कृष्णा के लिए देवानन ने अप्रोच किया 1971 में आई इस फिल्म से जीनत रातो रात लोगप्रिय हो गई आपको जानकर हैरानी हो मगर अपनी पहली दो फिल्मों को मिली जबर्दस असफलता से नाकुश होकर जीनत अपनी माँ और सौतेले पिता के साथ भारत चोड़कर विदेश जा रही थी मगर देवानन ने जीनत को फिल्म हरे राम हरे कृष्णा के रिलीज होने तक रुकने की गुजारिश की फिल्म को मिली जबर्दस सफलता ने जीनत को एक बार फिर अपने एक्टिंग करियर को आगे बढ़ाने के लिए प्रेरित किया हेमा मालिनी के साथ जीनत अमान भी अपने दौर की सबसे ज्यादा फीज लेने वाली अभिनेत्री थी हरे राम हरे कृष्णा फिल्म के सफलता के बाद जीनत ने कई सफल फिल्में और बॉलिवुड के उस दौर की बहतरीन अभिनेत्रियों में गिने जाने लगी साल 1978 में आई फिल्म सत्यम शिवम सुन्दरम जीनत की एक और ब्लॉक्वस्टर फिल्म साबित हुई इस फिल्म के लिए उन्हें बेस्ट आक्टर्स के अवार्ड से भी नवाजा गया जीनत को वो सब कुछ मिला जिसकी वो हगदार थी बॉलिवुड में अच्छा नाम, शोहरत, पैसा, बहतरीन फिल्में मगर जो नहीं मिला वो थी सफल शादिशुदा जिन्दगी जीनत की नीजी जिन्दगी बड़ी डरावनी थी जीनत का नाम कई पूर्शों के साथ जुड़ा गया जिसमें एक नाम उस दौर के मशूर अभिनेता संजै खान का भी था कहा तो यह भी जाता है कि दोनों ने कुपचुप तरीके से शादी भी की थी जीनत को लेकर संजै का रवया कुछ खास नहीं था वे आई दिन जीनत से मार पीट किया करते थे जिससे परिशान होकर आखिरकार दोनों का रिष्टा तूट गया फिर जीनत की शादी साल 1985 में अभिनेता मजर खान के साथ हुई कहा जाता है कि दोनों के बीच शादी के बाद से ही मदभेद शुरू हो गय थे इस शादी से उन्हें दो बेटे अजान और जहान थे मगर दोनों के बीच मदभेद थमने का नाम नहीं ले रहा था साल 1999 में मजर की किद्नी फिल होने के कारण मौत हो गई